여러분 안녕하십니까?
सभी को नमस्ते।
어, 우리 이제 정말 우리 모임이 참 캠프가 점점점 깊어져서
तो हमारा कैंप धीरे धीरे और गहरा होता जा रहा है
더 깊이 캠프 안에 젖은 줄.
और उसके द्वारा आपका मन भी कैंप में गहराई से डूबा है, ऐसा मैं जानता हूँ।
우리가 이제 마인드 강의 속에서 성경 속에 있는 우리 사람의 마음의 세계를 많이 표현했.
हम माइंड एजुकेशन के द्वारा बाइबल में लिखे मनुष्य के मन की दुनिया को बहुत व्यक्त कर रहे हैं।
마태복음 제 20장에 있는 말씀을 22장에 있는 말씀을 읽겠습니다.
आज हम मत्ती के 22 अध्याय में से वचन पढ़ेंगे।
마태복음 21, 2장 1절부터 읽겠습니다.
मत्ती का 22 अध्याय उसके एक वचन से आगे पढ़ेंगे।
찾으셨으면 제가 읽겠습니다.
अगर आपने ढूंढा हो तो मैं पढ़ूँगा।
예수께 다시 비유로 대답하여 가라사대
यीशु फिर उनसे दृष्टांतों में कहने लगा,
천국은 마치 자기 아들을 위하여 혼인 잔치를 베푼 어떤 임금과 같으니
स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का विवाह किया
그 종들을 보내 청한 사람들 혼인 잔치에 오라 하였더니 오기를 싫어하거늘
और उसने अपने दासों को भेजा कि निमंत्रित लोगों को विवाह के भोज में बुलाए, परंतु उन्होंने आना न चाहा।
보내며 가로되 청한 사람들에게 이르기를 내가 오찬을 준비한 나의 소와 살진 짐승을 잡고 모든 것 갖추었으니 혼인잔치에 오소서 하라 하였더니
फिर उसने और दासों को यह कहकर भेजा, निमंत्रित लोगों से कहो, देखो मैं भोज तैयार कर चुका हूं, मेरे बैल और पले हुए पशु मारे गए हैं और सब कुछ तैयार है, विवाह के भोज में आओ।
저희가 돌아보지도 않고 하나는 자기 밭으로 하나는 자기 상업차로 가고
परंतु वे उपेक्षा कर चले दिए, और कोई अपने खेत को, कोई अपने व्यापार को।
그 남은 자들은 종들을 잡아 능욕하고 죽이니
अन्य लोगों ने जो बच रहे थे उसके दासों को पकड़कर उनका अनादर किया और मार डाला।
임금이 노하여 군대를 보내 그 살인한 자들을 진멸하고 그 동네를 불사르고
तब राजा को क्रोध आया और उसने अपनी सेना भेजकर उन हत्यारों का नाश किया और उनके नगर को फूंक दिया।
이에 종들에게 이르되 혼인잔치는 예비되었으나 청한 사람들 합당치 아니하니
तब उसने अपने दासों से कहा, विवाह का भोज तो तैयार है, परंतु निमंत्रित लोग योग्य नहीं ठहरे।
사거리 길에 가서 사람을 만나는 대로 혼인잔치에 청하여 오너라 하는데
इसलिए चौराहों पर जाओ और जितने लोग तुम्हें मिले सबको विवाह के भोज में बुला लाओ।
길에 나가 악한 자나 선한 자나 만난 대로 모두 데려오니 혼인 자리에 손이 가득한지라.
अतः उन दासों ने सड़कों पर जाकर क्या बुरे क्या भले जितने मिले सबको इकट्ठा किया और विवाह का घर अतिथियों से भर गया।
임금이 손을 벌, 손, 임금이 손을 벌어 들어올새 그 예복을 입지 않은 한 사람을 보고
जब राजा अतिथियों को देखने भीतर आया तो उसने वहाँ एक मनुष्य को देखा जो विवाह का वस्त्र नहीं पहने था।
예복을 입지 않고 여기 들어왔느냐 하니 저가 유구무언이오늘
उसने उससे पूछा, हे मित्र, तू विवाह का वस्त्र पहने बिना यहाँ क्यों आ गया? उसका मुँह बंद हो गया।
임금이 사환들에게 말하되 그 수족을 결박하여 바깥 어둠에 내어 던지라. 그의 슬피 울며 이를 갈미 있으리라.
तब राजा ने सेवकों से कहा, इसके हाथ पांव बांधकर उसे बाहर अंधियारे में डाल दो, वहाँ रोना और दांत पीसना होगा।
청함 받은 자는 많되 택함을 입은 자는 적으니라.
क्योंकि बुलाए हुए तो बहुत है परंतु चुने हुए थोड़े हैं।
우리는 성경은 그냥 이야기와 사람들의 마음을 표현한 글입니다.
तो बाइबल बस कहानियों की पुस्तक नहीं बल्कि मन की, मन की दुनिया को व्यक्त करती है।
이런 일이 어디 있겠느냐 생각하는 때가
तो बाइबल पढ़ते हुए कभी-कभी क्या लगता है कि दुनिया में ऐसी बातें कब कैसे हो सकती है?
임금님의 아들 혼인잔치 초대했는데 안 갈 사람들이 있어요.
कौन ऐसा जिसको राजा ने अपने बेटे के विवाह के भोज में बुलाया और कौन नहीं जाएगा?
아, 그렇지. 누가 그 안 갈까요?
निमंत्रण नहीं पाएँगे तो बुरा लगेगा, कौन नहीं जाएगा?
하는 겁니다.
इस बात को हम समझ नहीं सकते।
여러분, 이런 세계는 우리 마음의 세계에서 잘 나타나 있는데
लेकिन ये बातें हमारे मन की दुनिया में बहुत अच्छे से प्रकट होती है।
항상 어떤 일에 같은 마음을 갖지는 않는다는 거죠.
मतलब मनुष्य हर एक बात में एक समान एक मन नहीं होता।
마음을 가졌을 때에
जब हमारे पास अलग मन होता है
다른 마음을 가진 사람이 같은 마음 가진 사람 마음이 같을 수가 없는 겁니다.
तो जो लोग अलग मन रखे हुए हैं वो कभी मन में एक नहीं हो पाते हैं।
제가 제 신앙생활을 하면서 정말 제가 주님을 믿고 죄 사함 받고 복음을 위해 사는 동안에
आत्मिक जीवन जीते हुए, प्रभु पर विश्वास करके सुसमाचार के लिए जीते हुए,
또 이 복음을 정말 기뻐하고 즐거워하는 사람들 많이 있지만
सच में बहुत सारे लोग हैं जो इस सुसमाचार को सुनकर खुश होते हैं, लेकिन,
대적하고 거부하고 그런 사람들도 역시 많다는 사실.
लेकिन उल्टा ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो इसको इनकार करते हैं, इसे सताते हैं, परेशान करते हैं।
그런 일이 있었을까요?
कैसे ऐसे हो सकता है?
임금의 아들이 혼인잔치 하는데
राजा के वि-, बेटे के विवाह का भोज है, बस निमंत्रण नहीं पाया तो बुरा लगेगा ना, लेकिन अगर निमंत्रण मिला है तो हम जाएँगे ना।
이 얼마든지 같이 거고 즐거운 자리가
वहाँ पर खाना होगा, बहुत ही मजेदार जगह होगी वो।
수가 있었다고 성경은 이야기하는 거예요.
लेकिन यहाँ पर बाइबल क्या बताती है कि एक शत्रु है एक।
우리가 하나님께 창세기를 읽어보면은
और जब हम उत्पत्ति पढ़ते हैं, परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की उत्पत्ति की।
창조하셨습니다. 아름다운 해와 달과 별들을 만드시고
उसने बहुत ही सुंदर तारे, स-, च-, सूर्य जो चाँद बनाए, फूल, पेड़, सारे फल सब बनाए,
만드시고 이에 인간들이 살도록 하셨습니다.
और परमेश्वर ने मनुष्य को वहाँ पर जीने लगाया।
우리가 하나님께 감사한 마음으로 살면 얼마나 좋을까요?
तो हम परमेश्वर के प्रति धन्यवादित मन से जिएँगे तो कितनी अच्छी बात होगी।
3장에 읽어보면은
लेकिन उत्पत्ति के 3 अध्याय में पढ़ेंगे तो
만든 사람과 아담 하와가 있었죠.
परमेश्वर ने आदाम और हवा मनुष्य को बनाया ना,
그들은 이제 하나님의 이끌림을 받는 게 아니고
लेकिन वो परमेश्वर के द्वारा चलाए नहीं जा रहे थे।
하나님을 대적하는 사단의 이끌림을 받아서 그들의 마음이 사단에게 내어주는 이야기가 있습니다.
परमेश्वर के विरोध जाने वाले शैतान के द्वारा चलाए जाकर परमेश्वर के विरोध में गए।
그냥 이야기를 듣고 뭐 동의하고 그렇게 하는지 몰라도
हम इस कहानी को सुनकर भले इसके साथ सहमत होते हैं।
우리 마음이 사단에게 내어준 바 되면은
लेकिन जब हमारा मन जब शैतान के हाथ में दिया जाता है,
저 하나님을 대적하기 때문에
शैतान तो परमेश्वर के विरोध में ही जाता है।
하나님을 대적하는 곳에 있든지 아니면 아닌 하나님 편에 있든 둘이지 중간은 없다는 거죠.
आप एक तो परमेश्वर के खिलाफ खड़े रहोगे या फिर परमेश्वर की तरफ से खड़े रहोगे, बीच में कहीं नहीं होगा ना।
저는 이렇게 전 세계 많은 기독교 지도자들을 위해서 이제 선교학교를 시작했고
तो पूरी दुनिया भर के क्रिश्चियन लीडर्स के लिए हमने एक मिशनरी स्कूल शुरू किया।
지금까지 많은 우리가 지도자들, 전도자들 만들어 기-, 길러서 파송하는 복음이라 하도록 하는,
तो अभी बहुत सारे ऐसे टीचर्स और सुसमाचार प्रचारकों को बढ़ाकर बनाकर उन्हें दूसरे देश सुसमाचार के लिए भेजते हैं।
우리가 정말 모두 같은 마음으로 기쁜 마음으로 일을 했는데
तो हम सब लोग एक मन से खुशी से ऐसे काम करते थे,
어떤 사람들 거기서 다른 마음을 품고 다른 생각을 갖고 있는 거죠.
लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो वहाँ पर अलग मन अलग सोच रखे हुए थे।
아, 정말 제가 그런 거 잘 이해를 못했는데
इन बातों को मैं अच्छे से समझ नहीं सकता था।
예수님이 열두 제자 가운데서 가룟 유다라는 사람이 있었어요.
लेकिन यीशु के बारह चेलों में से यहूदा इस्करियोती नाम का एक चेला था।
예수님은 그 가룟 유다에서 은 30개 팔림을 팔렸는데
ये, ये, इसने तीस चांदी के सिक्कों के लिए यीशु को पकड़वा दिया, बेच दिया।
유다 어떻게 이런 마음을 가지고 있었는지 저는 성경을 읽어보기 시작했어요.
तो बाइबल में मैं पढ़ने लगा कि यहूदा इस्करियोती के पास ऐसा मन कैसे आ सका।
13장 2절에 보면 무슨 말씀이냐면
यूहन्ना के तेरह अध्याय के दो वचन में क्या लिखा है?
마귀가 벌써 시몬의 아들 가룟 유다 마음에 예수를 팔려는 생각을 넣었다.
जब शैतान शमौन के पुत्र यहूदा इस्करियोती के मन में यह डाल चुका था कि उसे पकड़वाए।
예수님이 택한 열두 제자 가운데 한 사람이에요.
यहूदा इस्करियोती यीशु के द्वारा चुने हुए बारह चेलों में से एक था।
근데 어느 날 마귀가 예수님 미워하고 하나님 대적하는 마귀가 가룟 유다 마음에 생각을 넣습니다.
लेकिन एक दिन शैतान जो परमेश्वर के खिलाफ है, यीशु से नफरत करता है, उसने यहूदा में एक सोच डाली,
팔면 돈을 좀 벌 수 있을 것.
अगर तू यीशु को पकड़वाएगा तो तू थोड़े पैसे कमा सकता है।
지금 우리가 생각할 때 예수님의 제자인데
तो हम जब सोचते हैं ये तो यीशु का चेला है,
이렇게 자기가 자기 길러주고 이끌어준 예수님을 정말 대적하고 팔고 십자가에 못 박히도록 할 수가 있을까?
कैसे उसको ऐसे बढ़ाने वाले यीशु को उसके गुरु को पकड़वा सकता है, सब गद्दारी कर सकता है।
이런 게 도저히 이해가 안 가지만
हम इन बातों को बिल्कुल समझ नहीं सकते हैं।
예수님이 유다에게 뭐 잘못한 일도 없고 원망 들을 만한 일도 없는데
लेकिन यीशु ने ऐसे कोई गलत बात भी नहीं की है ना यहूदा के लिए।
결국 이제 그 유다가 예수님을 팔고
आखिरकार यीशु को यहूदा पकड़वाता है
난 뒤에 이제 예수 십자가에 못 박히신 뒤에
और उसके बाद में जब यीशु को क्रूस पर चढ़ाया जाता है,
유다는 아마 예수 십자가에 못 박힐 줄은 몰랐던 것 같아요.
मुझे लगता है कि यहूदा को पता नहीं था कि यीशु क्रूस पर चढ़ाया जाएगा।
예수는 지혜로우니까 거기서 빠져나올 나올 수 있을 줄로 생각했던
उसने सोचा कि यीशु तो बुद्धिमान है, शायद से वहाँ से बाहर निकल आएगा, पता नहीं शायद से।
성경을 자세히 읽어보니까
लेकिन बाइबल को ध्यान से पढ़ने पर
예수님이 정죄되는 거 보고 죄인이 되는 걸 보고
तो उसने देखा कैसे यीशु को वो दोषी ठहराया गया और तब से वो हैरान होने लगा।
당황하기 시작했습니다. 제사장들을 찾아가 말합니다.
याजकों के पास जाकर वो कहता है, अपने सारी चांदी जो सिक्के पाए वो सब लेके आता है।
가진 은을 다 가지고 옵니다. 무죄한 피를 팔고 죄를 범하였도다.
मैंने एक निर्दोष लहू को धोखा देकर पाप किया है, लेकिन अभी क्या करे, उसे बदल नहीं सकता ना वो।
수가 없습니다. 제사장들은 말합니다.
तो याजक लोग कहते हैं,
네가 알아서 당해라.
तू तेरा देख ले।
너무너무 고통스러워.
तो इसलिए यहूदा बहुत ही दर्द में था,
고통을 견디지 못해서
तो इसलिए उस दर्द को सहन नहीं कर पाया और वो आत्महत्या करने कैसे बातें हो सकता है।
그런 일이 일어나는 거죠. 예수 열두 제자인데 그런 사람이 일어날 수 있어요.
यीशु के बारह चेलों में से कोई ऐसा कैसे हो सकता है?
근데 기독교 역사나 성경 역사를 읽어보거나
लेकिन जब क्रिश्चियन हिस्ट्री या बाइबल की हिस्ट्री पढ़ते हैं,
주님하고 함께 지냈던 많은 사람들 가운데 주를 대적한 사람이 있는 것처럼
बहुत सारे लोग जो प्रभु के साथ रहे उनमें से बहुत लोग प्रभु के खिलाफ गए।
하나님 우리를 사랑하시고 우리를 천지를 지어주시고 우리의 인생이 복되게 살도록 해놨는데
परमेश्वर ने हमसे प्यार किया, हमारे लिए आकाश और पृथ्वी की सृष्टि किया, हम अच्छे से जिए ऐसे बनाया।
하나님 계속해서 정말 우리로 하여금 하나님을 대적하도록 꼬이고
लेकिन परमेश्वर और हमारे नाते को खराब करने वाले शैतान ने लगातार हमें बहुत ही उलझन में डाला और परमेश्वर के खिलाफ जाने दिया।
정말 여러분이 신앙을 지나다 보면
आप भी जैसे आत्मिक जीवन में जीते हैं,
여기에서 왕이 잔치를 하는데 초대를 받았는데
यहाँ पर राजा का भोज है और लोगों को निमंत्रित किया गया है।
왜 왕이 잔치에 초대 혼인잔치 왕이 아들 혼자
उनको राजा के विवाह के, राजा के बेटे के विवाह के भोज में निमंत्रण मिला, क्यों नहीं गए लोग?
그냥 별 생각 없이 경우에 따라 편리한 대로 생각을 움직여 합니다.
तो हम बस बिना किसी सोचे समझे हमारे, हमारे मन के अनुसार हमारे सोच को रखते हैं।
빠지나 악에 빠지는 그냥 빠지는 거 아닙니다.
असलियत में हम पाप में या दुष्टता में बस ऐसे ही नहीं गिरते हैं।
예수님 뭘 잘못했습니까?
यीशु ने क्या गलत किया?
가르쳤고 냈고 치고 도와주고
उसने बारह चेलों को सिखाया, अपने सामर्थ्य दिखाई, बीमारों को चंगा किया, दयनीय लोगों पर की मदद की, मरे हुओं को जिलाया, इतने मूल्यवान कामों को उसने किया।
그리고 한 일을 했는데 예수님 십자가에 못 박히도록 팔겠습니다.
क्यों यीशु मसीह को क्रूस पर मारा गया? क्यों उसे पकड़वाया गया?
열두 제자 한 사람이
और वो किसी और ने नहीं बल्कि यीशु के बारह चेलों में से ही एक ने किया।
역사에 보면은
क्रिश्चियन हिस्ट्री में जब आप देखते हो,
교가 핍박을 받을 때
जब मसीहियत लोगों पर सतावट आई,
잡혀가고 처벌받는 경우에 거의 대부분 보면
ज्यादातर अगर आप देखो कोई क्रिश्चियन लीडर पकड़ा गया हो,
제자들에 의해서
उसके चेलों के द्वारा,
그리스도인들에 의해서 팔려가서 그런 경우가 굉장히
उसके नजदीकी मसीह लोगों के द्वारा वो पकड़ा जाकर ऐसे मारा जाने वाले लोग बहुत सारे हैं।
정말 이해가 안 가는 일인데
तो सच में इन बातों को हम समझ नहीं सकते हैं।
한 영은 우리 마음 하나 이게 전혀 불편이 없어요.
लेकिन दुष्ट आत्मा को हमारे मन को उलझन में डालने के लिए कोई तकलीफ नहीं है
믿는 믿음을 갖지 아니하고
और हम परमेश्वर पर विश्वास रखने का विश्वास नहीं रखते हैं।
인간적인 생각을 가지고 있으면
परमेश्वर पर विश्वास नहीं करके दूसरी सोच रखते हैं, तब
쉽게 교회를 대적하거나 복음을 방해하거나 주의 일을 망치는 일에 드는 사람들이
तब बिना सोचे समझे आसानी से चर्च के खिलाफ जाने के लिए, सुसमाचार के खिलाफ जाने के लिए प्रभु के काम में बाधा डालने वाले लोग बनते हैं।
정말 그 선교학교라고 학교를 시작했습니다.
तो मैंने मिशनरी स्कूल, ये स्कूल शुरू किया
세계 우리 학생들을 선교사로 보내서 전 세계 복음을 전하고 있어요.
और उसके द्वारा पूरी दुनिया भर में मिशनरीज को भेजकर हम सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं।
근데 그 사람들이 정말 마음을 다해서 신앙을 배우고 공부를 해서 정말 일하려고.
लेकिन ये लोग सच में मतलब पूरे मन से आत्मिक जीवन सीख कर आत्मिक काम करने के लिए आए हैं।
그들이 이제 나와서 이제 선교학교를 마치고 가서 일하는 동안 같은 환경에 좀 환경이 달라지기 시작.
तो वो लोग जब मिशनरी स्कूल खत्म कर कर बाहर जाते हैं, अलग-अलग वातावरण में काम करने लगते हैं।
정말 우리가 이해할 수 없는 것은
सच में हम किस बात को समझ नहीं सकते।
사람들이 마음 같이 하는 사람 어느 날 마음이 바뀌어지.
ऐसे लोग जो लोग एक मन थे, साथ में थे, उनका मन बदल जाता है
그러면서 이제 대적하기 시작하고 방해하기 시작하고 거짓말하고 그러면서 그런 일들을 자주 자주
और वो खिलाफ जाने लगते हैं, तकलीफें पैदा करते हैं, झूठ बोलते हैं। ऐसी बातों का मैंने अनुभव किया।
오늘의 믿음을 가졌다고 해서
आज मेरे पास विश्वास है इसलिए
내가 하나님을 바라보는 부분이 아니고
तो उसके द्वारा सच में परमेश्वर को देखते ऐसा नहीं होता, बल्कि जब शैतान से धोखा खाते हैं,
속을 때 결국은 이들은 왕의 잔치에 참석하지 않는 게 아니고
आखिरकार ये लोग राजा के भोज में शामिल नहीं हुए, इतना ही नहीं हुआ,
왕의 대적이 되고
बल्कि राजा के विरोधी बन गए,
잔치를 파괴시키려고 하고
राजा के भोज को खराब करने की कोशिश कर रहे थे।
그들은 멸망을 자처하는 사람들이 되어버리고 많은
आखिरकार वो लोग नाश ही लाने वाले लोग बन गए।
반대로 정말 우리가 어떤 죄악 속에 악한 속에 사단 속에 있다가도
लेकिन उल्टा भले हम किसी पाप में, दुष्टता में, शैतान के अधीन क्यों ना हो, एक बार मन बदलने से
마음을 한번 바꾸면 진짜 능력의 사람이 되는 거예요.
सच में बहुत ही सामर्थ्यशाली इंसान बन जाते हैं।
저희들 선교회에 수많은 선교사들이 있고 목사님들이 있어요.
हमारे मिशन में बहुत सारे मिशनरीज है, पास्टर्स है।
지금은 이제 세월이 많이 흘러서 복음이 온 세계에 전파되고
अभी बहुत समय बीत चुका है, इसलिए सुसमाचार को पूरी दुनिया में हम फैला चुके हैं।
선교사들의 그 역사를 보면은
और हमेशा जो काम करने वाले मिशनरी होते हैं, उनमें जो काम होते हैं,
분들은 참 내가 봐도 너무 귀하고 훌륭한 분들이 많습니다.
कोई ऐसे लोग हैं जिनको देखकर मुझे भी लगता है ये लोग बहुत ही मूल्यवान है, बहुत ही महान है।
모든 분이 자기를 생각하지 아니하고
वो हर एक बात में अपने आप के बारे में नहीं सोचते, प्रभु की सेवा करते हैं पूरे मन से, तन से।
주님을 섬기고 마음을 다해서 그래서 저희 선교 온 세계에 복음을 전하는 이런 놀라운 일을 하나님이 이룰 수가
तो इसलिए हमारे मिशन के द्वारा पूरी दुनिया भर में सुसमाचार प्रचार करने का अद्भुत काम परमेश्वर कर सका।
반대로 이걸 대적하는 사람도 꼭 있게 마련인 거예요.
लेकिन उल्टा हमेशा इसके खिलाफ जाने वाले लोग पक्का होते ही है।
마음을 다 알 수 없지만
निश्चित ही उन सबके मन को तो नहीं जान सकते।
그런 일들이 항상 하나님의 교회 가운데 존재.
लेकिन ऐसी बातें हमेशा परमेश्वर की कलीसिया में होती ही है।
이 때문에 예수님이 그 십자가에 못 박혀야 하고
तो इसलिए यीशु मसीह को क्रूस पर मरना पड़ा, उसे न्यायाधीशों के सामने खड़ा रहना पड़ा,
판을 받으셔야 했고 묶여 끌려가야 했고
बंधे रहकर खींचे जाना पड़ा।
일들은 악한 영이 예수님의 제자인 유다를 통해서 되도록 그렇게 만들어.
ये सारे काम दुष्टात्मा ने यीशु के चेले यहूदा इस्करियोत के द्वारा ही करे किए।
여러분들은 오늘 예수님 믿는다고 하고 주를 위해 일한다고 하지만
तो इसलिए भले आज आप कहते हो कि आप प्रभु पर विश्वास करते हो, प्रभु के लिए काम करते हैं,
예수님 아닌 다른 악한 영이 이끌림을 받게 돼.
लेकिन अगर आप यीशु के नहीं बल्कि दुष्टात्मा के द्वारा चलाए जाएँगे तो
영이 마음 하나 바꾸는 그렇게 어렵지 않게 사람들이 마음이 바뀝니다.
दुष्टात्मा को मुश्किल नहीं होता आपके मन को बदलना, इतना आसानी से लोगों के मन बदलते हैं।
예수님 편에 서서
तो इसलिए यीशु की तरफ खड़े रहकर,
예수님 피로 죄 사함을 받고
यीशु के लहू से पापों की क्षमा पाकर, नए सिरे से जन्म पाकर, यीशु के साथ में अगर एक मन होकर नहीं जीते
나서 같은 마음을 갖지 않 악한 영이 우리를 대적, 하나님의 교회를 대적하고 방해 그런 쪽으로 끄는데 끌려갈 수가 있다.
तो बहुत ही आसानी से दुष्ट आत्मा हमें परमेश्वर और उसकी कलीसिया के खिलाफ जाने के लिए चला सकती है।
저희들이 우리가 교육을 시킬 때 이제 그 선교사가 되기 위해서 저희들이 받는 교육들이 있는데
तो जब हम सिखाते, शिक्षण देते हैं, मिशनरी बनने के लिए शिक्षण देते हैं,
책을 펴놓고 성경을 중심으로 교육을.
आमतौर पर बाइबल खोलकर बाइबल पर आधारित ऐसे शिक्षण देते हैं।
여기서 이제 보면은 분명하게 하나 느낄 수 있는 것,
लेकिन यहाँ पर एक बात क्या महसूस कर सकते हैं,
교육을 받을 때 그때 그들의 마음이 드러나는 게 아닙니다.
जब शिक्षण पाते हैं ना तभी उनका मन प्रकट नहीं होता,
조금씩 좀 자기를 숨기기 시작하고
धीरे धीरे करके अपने आप को छिपाने लगते हैं, थोड़ा समय बीतने पर और छिपाना पड़ता है उनको,
그냥 좀 더 이제 숨겨야 하고 자기들이 이제 뭐 정체가 드러나면
और फिर जब उनकी असलियत प्रकट होती है तो विरोधी बन जाते हैं।
되는 그런 경우가 종종
एक सा, ऐसा अक्सर होता है।
저는 정말 가슴이 아팠습니다.
मुझे सच में बहुत दर्द होता था, कैसे ऐसा कर सकते हो, ये तो बकवास लगता है, ये लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं।
이럴 수가 있을 안 돼. 어떻게 그럴 수가 있지요? 여러분, 우리가 성경을 읽으면 그런 경우가 어느 경우에
लेकिन जब हम बाइबल को पढ़ते हैं तो ऐसा हर बार होता है।
이야기하면 오늘 우리가 이 자리에서 하나님의 말씀을 듣는 여러분 가운데
आसानी से कहें तो आज यहाँ पर जो आप लोग वा-, वचन सुन रहे हो वो लोग भी
유혹을 받고 악한 영의 이끌림을 받게 되면
शैतान के दुष्ट आत्मा के द्वारा चलाए जाएँगे, उसके द्वारा लालच पाएँगे तो,
악한 영은 우리 하나 속여서 하나님을 대적하고 정말 그렇게 할 수 있다는
तो आप भी बिल्कुल भी हमें धोखा देकर परमेश्वर के खिलाफ खड़े रह सकते हैं।
임금님이 아들 혼인잔치가 있어서
तो एक राजा के बेटे का विवाह का भोज था,
그냥 이제 사람들 몇몇 초대를 했습니다. 우리 아들 몇 월 며칠 날 혼인잔치니까 오시오.
तो कुछ लोगों को उसने निमंत्रण दिया कि आप मेरा बेटा इस इस दिन विवाह कर रहा है, आप भोज में आइए।
고맙습니다. 초대해 주어서 하지요.
आप बहुत, आप बहुत धन्यवाद आमंत्रण देने के लिए। ऐसे कहते ना, ठीक है मैं आऊंगा, शायद से ऐसा कहा होगा लोगों ने।
그렇게 했는 것 같습니다. 근데 이제 실제로 혼인잔치 때 다가와서
लेकिन जब वो विवाह का भोज आया,
이 초, 저 종들을 보내 오라고.
राजा ने दासों को भेजा ताकि निमंत्रितों को बुलाया जाए।
그때 그들 마음에 잔치 가기 싫어하는 마음이
तब उनके पास में उस भोज में नहीं जाने का मन उभर आया।
이해가 안 갑니다.
हम समझ नहीं सकते हैं।
아들 혼인잔치에 못 가서 탈이
राजा के बेटे के विवाह के भोज में नहीं जाना ही हमारा दुख की बात होता है ना।
못 가겠어요?
आपको बुलाएँगे तो आप नहीं जाओगे क्या?
전사님 왕의 혼인잔치 오라고 하면 안 갈 거예요.
पास अगर आपको राजा के बेटे के विवाह के भोज में बुलाएँगे तो आप नहीं जाएँगे?
성경 읽으면 안 갈 수도 있잖아요.
बाइबल में लिखा है ना, नहीं भी जा सकते आप।
예, 그 우리가 이해가 안 갑니다.
तो हम इसे समझ नहीं सकते हैं।
어떻게 그게 안 갈 수?
कैसे नहीं जाएँगे?
어떻게 예수님 제자가 예수님을 팔지?
कैसे यीशु का चेला यीशु को पकड़वाता है?
십자가에 못 박혀 죽도록 하지?
कैसे उसे यीशु को क्रूस पर मरने लगाता है?
않습니다.
समझ नहीं सकते।
여러분 정말 놀라운 것은
लेकिन सच में अद्भुत बात क्या है?
사단은 우리보다 훨씬 더 지능이
शैतान हमसे कई ज्यादा काबिल होशियार है।
또 이제 하나님은 예수님을 대적하는 그렇게 하지는 않습니다.
शुरुआत से ही वो हमें परमेश्वर और यीशु के खिलाफ जाने नहीं देता।
조금씩 우리 마음을 그 딴 방향으로 가면
धीरे धीरे करते हुए हमारे मन को दूसरी दिशा में ले जाता है।
만일에 여러분의 마음이 예수님과 마음과 하나가 돼서
अगर आपका मन यीशु के मन से एक होता है,
예수님에게 속하고 예수님의 영에 이끌림 받는 그 상태가 되지 아니하면
यीशु के साथ जुड़कर यीशु के आत्मा के द्वारा चलाए जाने वाली दशा में नहीं होता तो
얼마든지 악령은 여러분의 생각에 이런저런 생각을 넣어서 복음을 대적하고 하나님을 대적 그렇게 할 수.
तो दुष्ट आत्मा आपके अंदर ऐसे वैसे सोच डालकर परमेश्वर और सुसमाचार के खिलाफ जाने लगा सकती है।
그런데 이제 여기서 마태복음에서 하는 이야기는 왕의 혼인잔치 참가하는 자들은 어떤 자들입니까?
तो यहाँ पर मत्ती में क्या लिखा गया है? राजा के भोज में जो लोग शामिल हो रहे हो कौन लोग हैं?
한 사람도 오지 않으니까
राजा ने निमंत्रित किए हुए लोग आए ही नहीं है,
사거리에 가서 만난 사람을 초대해라.
इसलिए चौराहे पर जाकर जिस किसी से मिले उनको लेकर आओ, ऐसा राजा ने कहा।
이야기를 보고 깜짝 놀랍니다.
इस कहानी को देखकर मैं आश्चर्यचकित होता हूँ।
왕이 초대를 받았는데 초대했는데 거기 안 오고 사거리에 사람 데려오라고.
मतलब राजा ने निमंत्रित किए हुए लोग नहीं आए, लेकिन चौराहे पर जाकर लोगों को बुला लाओ, ऐसा राजा ने कहा।
앉아서 가만히 생각해.
एक दिन मैं बैठकर शांति से सोच रहा था,
왕에게 초대를 받은 사람인가?
मैं राजा के द्वारा निमंत्रित व्यक्ति हूँ क्या?
그런 사람 아닌 것 같아요.
मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ ऐसा लगता है मुझे।
사거리에 있다가 이제 혼인잔치가 됐는데 사람이 없으니 나중에 임금 종들에게 말합니다.
चौराहे पर मैं था, विवाह के भोज का समय आया, आने वाला कोई नहीं था, इसलिए बाद में राजा अपने दासों से कहता है,
초대한 사람 한 사람도 합당치 않다.
नियम निमंत्रित लोग योग्य नहीं थे, इसलिए चौराहों पर जाओ और जो कोई तुम्हें मिले लेकर आओ।
만난 사람들 데리고 와. 그래서 이제 그들이 돌아오는 겁니다.
तो इसलिए वो लोग वापस आए।
저는 사람들이 하나님에 돌아오는 여러 가지 이야기를 읽었습니다.
तो मैंने कई सारी कहानियों को पढ़ा है कि कैसे लोग परमेश्वर के पास लौटते हैं।
한 아가씨가 있었는데
मेरे पहचान की एक लड़की थी।
한 번은 제가 경북 김천 수양을 수양회를 하는데
एक बार ग्यंगबुक के किम-, किमचन में हम रिट्रीट ले रहे थे,
이제 뭐 수양회를 1차 하는 게 아니고 1차, 2차, 3차, 4차 하기 때문에
तो वो हम एक हफ्ते के लिए नहीं, कि एक दो तीन चार हफ्ते में अलग-अलग लोगों के लिए करते हैं।
한 그 수양회 기간 동안 뭐 한 한 달 가까이 수양회를 해.
तो रिट्रीट करते समय कई बार एक महीना भर हमारी रिट्रीट होती है।
우리가 점심 못 먹고 종종 공을 한 번씩 차는데
तो इसलिए दोपहर का खाना खाने के बाद कभी-कभार हम फुट वॉलीबॉल खेलते हैं।
못 저도 끼어서 이제 같이 좀 운동을 하고
तो मेरी उम्र भी ज़्यादा है, मैं बैठता नहीं उनके बीच में, लेकिन फिर भी जाकर मैं खेलता हूँ।
이기고 있는데 공찬 어떤 젊은 부인이 가까이 왔어요.
हम जीत रहे थे, लेकिन वो फुट वॉलीबॉल खेलते हुए एक आ, कोई एक औरत ऐसे मेरे नज़दीक आई
여기 저희 친척이 한번 왔는데
और उन्होंने आकर क्या कहा कि पास में मेरे एक रिश्तेदार यहाँ पर आई है, वो घर जाना चाहते हैं अभी।
아, 집에 가려고 합니다. 목사님 잠깐만 좀 이야기해 줄 수 있겠어요?
पास बस थोड़े समय के लिए आप उनसे बात कर सकते हैं।
그래서 공을 차다가 제가 목사인데 말씀 전에 나는 거부할 수가 없어서
तो फुट वॉलीबॉल खेलते खेलते मुझे वचन प्रचार करने के लिए पूछा गया, पास्टर हूँ मैं, इनकार कर सकता हूँ क्या?
모녀가 있었습니다.
तो इसलिए वहाँ पर एक एक लड़की और उसकी माँ थी।
모녀는 이제 그 딸이 폐결핵에 걸렸는데
इस लड़की को जो था वो ट्यूबरकुलोसिस हुआ था, टीबी हुआ था।
폐결핵은 한국에 좋은 약이 있어 치료하면 금방 나아요.
कोरिया में अच्छी दवाइयाँ है, टीबी जो है ना तुरंत ठीक हो जाता है।
근데 이분은 이제 그 딸이 그 폐결핵을 앓는데 약을 먹고 몸이 좋아졌어요.
तो इनकी जो बेटी थी इन्होंने टीबी की दवाई ली और उनका टीबी ठीक हो गया।
이제 다 나았기 때문에 약을 끊고 이제 정말 행복하게 산.
तो पूरा ठीक हो गए, इसलिए दवाइयाँ बंद करके खुशी से जी रहे थे।
이제 다시 폐결핵 재발된 거예요.
लेकिन फिर से एक बार टीबी उनको हो गया।
근데 이제 문제가 뭐냐면은 그 결핵, 결핵균이 약을 먹고 다 죽어가다가 다시 나았기 때문에
तो समस्या क्या थी? तो टीबी के कीटाणु दवाई के कारण मर रहे थे, लेकिन मरते मरते फिर से जिंदा हो बच गए और वापस आ गए।
결핵균은 그 약에 대한 내성이 생겨서
तो अभी टीबी के कीटाणुओं में उस दवाई के प्रति प्रतिकार शक्ति बन गई है।
사람이 한번 병이 걸리면 다시 그 병이 안 걸리도 몸에 내성이 와서 그 병이 와도 이겨.
जब एक व्यक्ति को बीमारी होती है तो बाद में उसके शरीर में प्रतिकार शक्ति बनती है ताकि वो बीमार फिर से ना हो।
그 결핵균이 약에 대한 내성이 있는 거예요.
तो अभी उन कीटाणुओं को प्रतिकार शक्ति मिल गई दवाई के प्रति,
약을 먹어도 전혀 치료가 안 되는 거예요.
तो इसलिए दवाई खा रही थी लेकिन कोई इलाज नहीं हो पा रहा था उसका।
정말 예쁜 20대 초반의 아가씨인데
तो सच में ये बहुत ही सुंदर 20 साल के आसपास की उम्र की वो लड़की थी, लेकिन दवाई काम नहीं कर रही थी और उसका वजन घटने लग गया।
약이 안 듣는 거죠. 그래서 체중이 줄어가기 시작했어요. 오십삼 킬로에서 사십구 킬로,
तिरपन किलो से लेकर उन-, उन-, उनचास किलो, वहां से कम होकर
어, 이십 뭐 사 킬로인가 그랬어요.
और कोई 24 किलो की वो हो गई थी, बहुत ही पतली हो गई थी।
아주 빼짝 말랐어요. 그 이제 어머니하고 아버지하고
तो उसके पिताजी, माँ, माँ और पिता, माँ और बेटी, उसके पिताजी जो टीबी से गुजर गए
딸하고 결핵으로 죽었고 폐결핵 때문에 한쪽 폐를 잘라냈다.
और पि-, माँ को भी टीबी के कारण एक फेफड़ा निकालना पड़ा।
아가씨는 그 거의 죽어가고 있어요.
लेकिन ये लड़की लगभग मर रही थी।
그러니까 이제 체중이 한 20 몇 킬로니까 이제 체력하고 싸우는 거예요.
तो उसका वजन जो 20 से ज्यादा ही किलो तक का था, तो उसकी प्रतिकार शक्ति से बहुत लड़ाई होती थी।
신앙을 참 싫어해요.
वो आत्मिक जीवन से बहुत नफरत करती थी।
내가 성경에 듣지 않으려고 해요.
तो मैं जब बाइबल के बारे में बात करता वो सुनना नहीं चाहती थी, तो मैं कुछ कर नहीं सकता था।
할 수가 없었어요. 그래서 이제 그날은 이야기를 마치고
तो उस दिन हमने हमारी बातें खत्म की
수양관에 있으니까 내일 다시 만나자고.
और रिट्रीट सेंटर में ही हम थे, तो मैंने कहा कल फिर से मिलेंगे।
근데 그날 오후에 그 모녀는 집으로 가버렸어요.
लेकिन उस दिन दोपहर को वो लड़की और उसकी माँ घर वापस चली गई।
그 아가씨가 너무너무 안타까웠어요.
वो लड़की के प्रति मुझे बहुत बुरा लगा।
번호도 없고
उसका फोन नंबर नहीं था, एड्रेस नहीं था,
친척이란 분도 제가 잘 모르는 분이기 때문에 알 수가 없었어요.
तो भले वो रिश्तेदार कहने वाली जो बहन थी ना, वो भी मैं उसको पहचानता नहीं था, तो मैं जान नहीं सकता था।
참 안타깝게 생각했는데
और मुझे मतलब बहुत बुरा लग रहा था उसके विषय में।
6개월, 한 5개월쯤 됐는데
तो लगभग 5-6 महीने बीतने के बाद
어느 날 전화가 왔어요.
एक दिन मुझे फोन आया, हेलो।
여보세요? 그 엄마예요.
वो उसकी माँ बात कर रहे थे, मिसन की माँ।
이 엄마예요. 아, 예.
हाँ आप ठीक है क्या?
잘 지내셨습니까?
हाँ हाँ।
목사님 혹시 내일 시간이 있으세요?
पास्टर कल आपके पास में समय है क्या?
아, 예. 오후 3시부터 4시 사이에 시간이 한 시간.
हाँ, दोपहर को 3 से 4 बजे तक मेरे पास में समय है।
그날 이제 미선이 모녀가 다른 도시에 사는데 저희 집 교회까지 찾아왔어요.
तो मीसन और उसकी माँ दूसरी शहर में रहते थे, लेकिन उस दिन वो हमारे चर्च तक आए।
미선이하고 이야기 시작했어요.
तो मैंने मीसन से बात करना शुरू किया।
미선아, 혹시 하나님께 기도해서 병이 나았다는 그런 얘기도 들어본 적이 있니?
मीसन, क्या तुमने कभी सुना है कि परमेश्वर के सामने प्रार्थना करके बीमारी से चंगा, चंगाई पाते हैं?
갑자기 그 미선이 와가지고 화를, 그게 나하고 무슨 상관이야?
अचानक से मीसन गुस्सा हो गई, इसका मुझसे क्या लेना देना है?
어, 저 이제 막 너무 저도 당황했어요.
तो मैं भी बहुत हैरान हो गया,
야, 너 왜 그렇게 화를 내니?
तुम इतनी गुस्सा क्यों कर रही हो?
죽으면 어떡하려고 그래?
ऐसा होते तुम मर जाओगी तो क्या करोगी?
나 죽는 거 하나도 겁 안 나.
मुझे मरने से बिल्कुल डर नहीं लगता।
그래서 그날 그냥 뭐 제가 저참 약간 뭐, 뭐 할 말을 잃었어요.
तो उस दिन मैंने जो क्या बोलूं कुछ सब भूल गया।
예, 할 수 없었어요.
तो मैं सोचा क्या मैं कुछ बोल ही नहीं पा रहा था।
그, 그날 이제 시간이 다 돼서 갔어요.
तो उस दिन समय तो बीत गया और चले गए।
저도 마음이 많이 불편했어요.
मेरे मन में बहुत तकलीफ था, थी।
근데 한 일주일쯤 지나 다시 전화가 왔어요.
और एक हफ्ते के बाद फिर से मुझे फोन आया, पास्टर कल समय है कि आपके पास?
목사님 내일 시간이 되십니까? 예, 오십시오.
हाँ हाँ आइए।
그 모녀가 멀리서 이제 차를 타고 저희 교회에 왔어요.
तो वो लड़की और उसकी माँ बहुत दूर से गाड़ी में बैठकर हमारे चर्च तक पहुंचे।
아가씨 오는 저 오기 전에 제가 생각, 야 오늘 아가씨 또 뭐라고 이야기를 하?
तो इस लड़की के आने से पहले मैं सोच रहा था आज मैं उससे क्या बात करूंगा।
너무 너무 이제 마음에 염려가 됐어요.
तो मेरे मन में बहुत चिंतित था मैं।
그래서 와서 야, 야 미선아 여기 앉아.
तो मैंने कहा मिसन आओ इधर बैठो।
내가 막 좋은 이야기는 다 했어요.
मैंने सारी अच्छी अच्छी बातें तो बोल दी थी, तो मिशन के माँ मन को खोलने के लिए
마음을 열라고. 어, 내가 짧게 중요한 요지만 몇 분 이야기할게.
तो मैंने कहा कि आज मैं बहुत कम बात करूँगा, जरूरत की बातें बोलूँगा, थोड़ा सुनो।
그러면서 지금 미선이 모녀를 앉혀놓고
तो मीसन और उसकी माँ को ऐसे बिठाकर,
이제 막 오늘 또 오고 다시 오겠나 싶었어요.
तो मुझे ऐसा लगा कि आज छोड़ दूँगा तो वापस आएँगे क्या ये।
어떻게 예수 피로 죄가 사해지고 우리가 거듭나 죄 사함을 받고 그 부분을 한 시간쯤 요약을 해서 쭉 설명을 했어요.
तो इसलिए एक घंटे के लिए मैंने संक्षिप्त में बताया कि कैसे यीशु मसीह हमारे लिए मारा गया, उसके लहू से हमारे पाप धोए गए।
이제 이야기를 간신히 끝, 끝냈어요.
तो मेरी बातों को मैंने खत्म किया।
근데 내가 물었어요.
लेकिन तब मैंने पूछा,
나 너 이거 믿니?
मीसन क्या तुम इस पर विश्वास करती हो?
미선이가 뭐라 말하냐면, 예, 목사님 믿어요.
मीसन ने क्या कहा? हाँ पास मैं विश्वास करती हूँ।
내가 안 믿어지는 거야.
मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था।
그렇게 화내고 싫어하는.
पिछली बार इतना गुस्सा करके इसे इतना पसंद नहीं आया था।
미선이 엄마도 믿으세요?
मीसन की माँ क्या आप भी विश्वास करती हैं?
예, 목사님 이제 내가 알았어요. 예수 피로 내 죄가 사해지고.
हाँ पास अभी मुझे पता चला यीशु के लहू से मेरे पाप धोए गए हैं।
그러면서 지금 미선이 엄마가 입을 열어서 이야기를 시작.
तो फिर मीसन की माँ मुँह खोलकर बोलने लग गई।
며칠 전에 병원을 갔대요.
कुछ दिनों पहले वो अस्पताल में गए थे।
병원에 치료를 마치고 나오는데
अस्पताल में इलाज खत्म करके बाहर निकल रहे थे। तभी
의사가 미선이 엄마 좀 잠깐 만나고 가요.
डॉक्टर ने कहा कि मीसन की माँ थोड़ा सा मैं आपसे मिलना चाहता हूँ।
그래서 이제 미선이를 먼저 차에 보내고
तो इसलिए मीसन को उन्होंने पहले गाड़ी में बिठाया।
미선이 엄마가 의사와 함께 의자에 앉아서
तो मीसन की माँ डॉक्टर के साथ में कुर्सी पर वहां पर बैठे।
의사가 말했어요.
तो इसलिए डॉक्टर ने कहा, मीसन की माँ एक विनती है आपसे,
미선이 엄마, 부탁이 하나 있어요. 제발 병원에 좀 오지 마세요.
कृपया करके आप हमारे अस्पताल में मत आइए।
미선이에게는 결핵에 대한 약이 없어요.
मीसन के टीबी के लिए कोई दवाई नहीं है हमारे पास।
약 주면 미선이 위장장애 오고요.
अगर ये दवाई देंगे तो मीसन अपाहिज हो जाएगी, उसकी बीमारी बिल्कुल ठीक नहीं होगी।
전혀 안 나아요. 알면서 우리가 약을 거짓말 주라니까 의사 양심은 너무 괴로워.
तो ये जानते हुए झूठ बोलकर आपको दवाई दे रहे हैं, हमें डॉक्टर के तौर पर बहुत तकलीफ हो रही है।
부탁이 없어요.
मेरे पास दूसरी विनती नहीं है,
제발 좀 병원에 오지 마세요.
कृपया करके आप अस्पताल में मत आइए।
할 수 없이 병을 치료하는 척하지 우리는 너무너무 괴로워요.
हम बस ऐसे ही इलाज करने का दिखावा कर रहे हैं, हमको बहुत तकलीफ हो रही है।
막 의사가 정색을 하고 이야기를 하는 거예요.
तो डॉक्टर अपने पूरे ऐसे मन से ऐसा बोल रहा था, माफ कीजिए, माफ कीजिए डॉक्टर, आपको तकलीफ दी हमने।
다 선생님 괴롭히게 해서. 그리고 이제 나왔어요.
और वो ऐसा कहकर निकल आए।
차를 몰고 집에 가서 이제 미선이를 내려놓고
गाड़ी चलाते हुए घर गई और मीसन को घर छोड़ दिया।
혼자 집을 나왔어요.
ए, अकेले वो घर से बाहर निकली।
비가 오는데
बारिश आ रही थी,
비를 맞으며 시내를 걸었어요.
बारिश में भीगते हुए वो शहर में घूम रही थी।
그 이야기는 미선이 죽음을 이야기하는 거예요.
तो इसका मतलब क्या है कि अभी डॉक्टर ने कहा कि मीसन मर जाएगी।
엄마는 너무너무 가슴이 아팠어.
तो माँ को बहुत दर्द हो रहा था उसके मन में।
딸 하나 남아있는데,
अभी उसकी अकेली बेटी ही बची है।
미선아, 네가 죽으면 엄마는 어찌라고.
मिसन अगर तुम मर जाओगी तो माँ क्या करेगी फिर?
네가 손 비를 맞으면 울며 울며 혼자 시내를 거닐었어.
तो इसलिए बारिश हो रही थी और भीगते हुए, रोते हुए रोते हुए अकेले शहर में घूम रही थी, बिल्कुल एक पागल औरत के समान।
사람처럼 마음을 뭘 걷잡을 수가 없는 거예요.
लेकिन उसके मन को कोई भी चीज ऐसे पकड़ नहीं पाती थी और ये बात वो मिसन को बता भी नहीं सकती थी और मिसन का मन भी नहीं बदलेगा ऐसा लग रहा था।
그러니까 할 수도 없고 또 미선이 마음도 변할 것 같지 않고. 그래서 이제 저녁 때가 됐는데
तो इसलिए जैसे शाम का समय आया,
저녁을 해야겠다 싶어 집에 돌아.
उसने सोचा कि रात का खाना पकाना पड़ेगा, इसलिए घर वापस आई। वो
집으로 오다가 나는 점쟁이 집을 지나게 됐는데
वापस आते हुए उसके एक पहचान के तांत्रिक के घर पर हो गई।
점쟁이 집에 미선이 엄마가 들어가.
वो तांत्रिका के घर पर मिसन के माँ पहुँची।
아주 친한 잘 아는 점쟁이였어.
बहुत ही नजदीकी, बहुत अच्छे से पहचाने वाली तांत्रिका थी।
맞고 그래.
आ क्यों इतना बारिश में भीग रहे हैं आप?
나 비 좀 맞았어.
आ थोड़ा मैं भीग गई।
그래서 수건을 좀 머리를 닦고
तो इसलिए टॉवल से लेकर अपना सिर स-, पोंछ कर वो बैठ गई।
앉았어요. 미선이 엄마가 점쟁이에게 얘기했어요.
मिसन की माँ ने उस तांत्रिका से कहा, मैडम
우리 딸 살리는 방법만 가르쳐줘.
अब मेरी बेटी को ठीक करने का तरीका बस बताओ, क्या कुछ क्यों ना हो मैं सब करूँगी।
이라도 할게. 팔이라도 끊으라면 끊고 눈이라도 빼마, 빼라면 뺄게. 무슨 일 할 테니까 우리 딸 살릴 수 있는 방법만 알려줘.
तो अगर मुझे हाथ तोड़ना पड़े या मेरी आँखें निकाल के देने, सब कुछ मेरे मिशन को बचा सकूँ तो सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ।
말했어요.
तो इसलिए तांत्रिका ने कहा,
살리는 방법이 두 가지가 있다는 거예요.
उसको बचाने के दो तरीके हैं।
그게 뭐냐고.
वो क्या है जल्दी बताओ।
빨리 이야기하라. 점쟁이가 입을 열었어요.
तो तांत्रिका ने मुँह खोला,
돈을 많이 들여서
बहुत ही ज्यादा पैसा खर्च करके
굿을 크게 하면
बहुत ही बड़ा अगर दान देंगे तो,
미선이가 신을 받게 될 거라고.
तो मिसन में एक आत्मा प्रवेश करेगी।
미선이가 무당이 되면 살 수가 있는 거예요.
तो मिसन भी जब ऐसे एक चुड़ैल बनेगी तो वो जी सकती है।
미선이 엄마가 그래. 그래도 우리 딸은 살려야지.
तो मिसन की माँ ने सोचा, नहीं नहीं, फिर भी मैंने मेरी बेटी को ऐसे बचाना चाहिए।
마음에 마음에 막 타오르는데
ऐसा मन उसके मन में बहुत भरा हुआ था।
다른 한쪽에서 우리 딸이 무당, 그건 정말 싫다.
लेकिन दूसरी तरफ से वो सोचते थे, अब मेरी बेटी चुड़ैल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल पसंद नहीं था।
그것도 무당을 어떻게 만들어?
कितना भी बेटे से प्यार क्यों ना करे, लेकिन उसे चुड़ैल कैसे बना सकती है?
물었어요.
इसलिए माँ ने पूछा,
아까 두 가지라 그랬죠?
आपने कहा था ना दो तरीके हैं।
두 가지요.
हाँ दो तरीके हैं।
하나는 미선의 무당이 되는 거고,
एक है मिसन ने, अ, एक चुड़ैल बनना, तो दूसरा तरीका क्या है?
점점 웃으며 말했어요.
तो तांत्रिका ने मुस्कुराकर कहा,
예수 믿는 거라 그래.
यीशु पर विश्वास करना।
그때 미선의 마음이 그래, 이거야. 우린 예수님 믿을 거야.
मिशन के माँ ने सोचा हाँ यही है, हम यीशु पर विश्वास करेंगे।
알았다고 점쟁이 집을 나오면
तो ठीक है कहते हुए उस तांत्रिक का घर से निकले।
예수님을 믿기로, 그리고 예수 믿고 미선을 살리고 싶어.
तो इसलिए मिशन की माँ यीशु पर विश्वास करके मिशन को बचाना चाहती थी।
돌아오니까 미선이 침대에 자고 있었어요.
जब वो घर पर आई, मिशन, अ, सो रही थी,
이제 입을 손을 넣어서 미선이 손을 잡았다고 그래요.
तो इसलिए जानबूझकर उसने मिशन का हाथ पकड़ा।
미선이가 막 싫어할까 봐 하나님 소리는 못하고 손을 잡고 하나님 속으로 우리 미선이 살려주세요.
तो मिशन को पसंद नहीं आएगा इसलिए वो परमेश्वर करके नहीं कह रही थी, लेकिन, अ, मिशन का हाथ पकड़कर अपने मन ही मन में परमेश्वर मेरे मिशन को बचाइए, उसे चिल्लाइए, ऐसे प्रार्थना कर रही थी।
다음 날 조용한 시간이 있어서
अगले दिन थोड़ा शांत समय था उनके पास।
내가 얘기했어요.
तभी माँ ने कहा,
미선아, 네가 너희, 내가 너에게 할 이야기가 있어.
मिशन मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ।
엄마 무슨 이야기인데?
माँ क्या कहना चाहती हो?
내가 점쟁이를 만나고 왔다.
मैं एक तांत्रिका से मिलकर आई हूँ।
네가 신을 받아서 무당이 되면 살 수가 있다고 하더라.
अगर तुम किसी आत्मा को स्वीकार करके चुड़ैल बन जाओगे तो जिंदा बच सकती हो।
조용히 미선이 듣고 있더니
मिशन जैसे सुन रही थी, वो उसने,
엄마, 나 무당 너무 싫어.
उसने कहा, माँ मुझे चुड़ैल बनना बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे बहुत डर लगता है,
너무 무서워. 내가 어떻게 무당이다. 무서워.
मैं कैसे चुड़ैल बनूं, मुझे बहुत डर लगता है।
내가 얘기했어요.
माँ ने कहा,
그러면 어떡하니?
तो फिर क्या करें?
네가 무당이 되든지 예수님을 믿든지 둘 중에 하나를 해야 한다.
अगर तुम एक तो चुड़ैल बनो या फिर यीशु पर विश्वास करो, दोनों में से एक चीज कुछ तो होनी चाहिए।
미선이 마음, 엄마, 나 예수님 믿을게. 나 예수님 믿을게. 나 제발 무당 되게 하지 마. 나 예수님 믿을게.
तो मिस्टर कहने लगे, माँ माँ मैं यीशु पर विश्वास करूँगी, मुझे चुड़ैल मत बनने दो, मैं यीशु पर विश्वास करूँगी।
하나님은 놀라운 방법으로 미선이 엄마 마음이나 미선이 마음을 예수님께로 이끌어왔어요.
तभी परमेश्वर ने अद्भुत तरीके से मिशन का मन, मिशन की माँ का मन परमेश्वर के पास लाया।
저는 그날 미선이 모녀를 앉혀놓고 죄사함에 관해 쭉 설명을 했어요.
तो उस दिन मिशन और उसकी माँ को बिठाकर मैंने पापों की क्षमा के विषय में उनको समझाया।
그런 일이 있을 줄은 전혀 몰랐죠.
मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा होगा।
혹시 또 얘가 화를 내면 어떡하지?
मैं सोचा था फिर से गुस्सा होगी तो क्या करूँ।
내가 그렇게 마음을 졸이며 이야기해보면 처음.
मैं पहली बार ऐसे घबराते घबराते मैंने बात की होगी।
내가 마음을 안 졸일 수 없는 것은
मैं घबराए बिना नहीं रह सका, क्यों पता है?
영혼 잃어버릴 것 같은
क्योंकि अगर कुछ गलत हो जाए तो एक आत्मा गंवा दूँगा मैं।
온갖 좋은 말 다 하고
इसलिए सारे अच्छे अच्छे बातें मैं बोलता
차분한 말로 예수님의 피가 어떻게 우리 죄를 사했는지 그 이야기를
और बहुत ही शांति से यीशु के लहू ने कैसे हमारे पापों को धो दे ये मैं बताया।
하나님께서 우리의 모든 죄를 예수님께 넘기기 위해
परमेश्वर ने हमारे सारे पापों को यीशु पर लादने के लिए,
그리고 예수님 그 죄를 이제 따라서 십자가에 못 박혀 죽음 우리가 받을 모든 죄의 벌을 받고
और फिर यीशु मसीह ने हमारे पापों को लेकर उस पापों का सारा दंड उसने पाया।
했어요.
इन बातों को मैं उसे लगातार बताया
미선이 눈치를 얼마나 봤는지
और ये बोलते बोलते मिशन की ओर मैं बहुत देख रहा था,
말 내면 어떡하지 막 그- 그날 조용하게 이야기.
मतलब वो ये गुस्सा होगी तो क्या करे, तो उस दिन शांति से उसने सुना
그리고 마지막에 이야기를 끝냈습니다.
और आखिरकार हमारी बातें खत्म हुई।
미선아, 너 이거 믿니?
मैंने पूछा, मिशन क्या तुम इस पर विश्वास करती हो?
너무 놀라운 것은 미선이 입에서 무슨 말이 나오냐면, 예, 믿어요 목사님.
बहुत अद्भुत बात क्या थी, मिशन के मुख से क्या बातें निकली? हाँ पास्टर, मैं विश्वास करती हूँ।
내가 안 믿으시는 거
मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था, सच में मैं वि-, ये विश्वास करके बोल रही हूँ, लेकिन मिशन से बात नहीं कर पाया।
진짜 믿고 가는지 말 못하. 미선이 엄마에게 물었어요.
मैं मिशन की माँ को मैंने पूछा, मिशन की माँ क्या आप इस पर विश्वास करते हैं?
믿으세요? 예, 목사님.
हाँ पास्टर,
우리 죄가 사해졌잖아요.
हमारे पाप धोए गए हैं ना।
그날 미선이 모녀가 죄 사함을 받았어요.
उस दिन मिशन की माँ और मिशन ने पापों की क्षमा पाई।
미선이가 말했어요.
मिशन ने कहा, माँ आज बहुत अजीब लग रहा है,
엄마, 오늘 너무 이상해. 목사님 말씀도 한 시간이 훨씬 넘었는데
पास्टर जो बात करते हैं उस एक घंटे से ज्यादा बात करते हैं, लेकिन आज एक बार भी खांसी नहीं आई है।
안 나왔다 생각했어.
अब मैं हमेशा यही सोच रही थी, मैं हमेशा बहुत ही खांसती हूँ,
힘을 많이 하는데 그날 이제 미선이 모녀는 기쁜 마음으로 집으로 돌아갔어요.
लेकिन उस दिन मिशन और उसकी माँ बहुत खुशी भरे मन से घर वापस गई।
그리고 한, 한 두세 달이 지났는데
और दो तीन महीने बीतने के बाद
대학에서 이제 아이와이에프 학생들 모아놓은 강당에서 강의라고 이제
एक यूनिवर्सिटी में मैं आईवाईएफ के विद्यार्थियों को इकट्ठा करके हॉल में से लेक्चर दे रहा था और वहां पर से बाहर जा रहा था,
거기에 이제 미선이 엄마하고 그 미선이가 참석했던 것 같아요. 나를 기다리고
तो इसलिए वहां पर मीसन की माँ और मीसन शामिल हुए थे, तो मेरे लिए रुके थे, इंतजार कर रहे थे।
미선이 얼굴이 너무 좋아졌어요.
मीसन का चेहरा बहुत अच्छा बन गया था।
미선이 잘 지냈니?
मीसन क्या तुम ठीक हो?
목사님 너무 행복해요.
हाँ पास मैं बहुत खुश हूँ।
그래.
हाँ।
미선이 엄마 어떻게 사세요?
मिशन की माँ, आप कैसे जी रहे हैं, आपका जीवन कैसे चल रहा है? मैंने पूछा।
아, 저희들이 조상으로부터 재산을 많이 물려받아서
आ, हम लोगों ने हमारे पूर्वजों से बहुत जायदाद पाई है, वो, वो हमारी संपत्ति बढ़ती भी नहीं है, कम भी नहीं होती, इसलिए अच्छे से जी रहे हैं।
줄이지도 않고 늘리지도 않고 그냥 우리는 잘. 미선이 엄마, 미선이 맛있는 거 좀 많이 사주세요.
तो मिशन की माँ, आप मिशन के लिए बहुत स्वादिष्ट चीजें खरीद के दीजिए,
얘가 많이 먹으려고 탈입니다.
नहीं तो ये मतलब बहुत ही मतलब खाना चाहती है वो पास्टर।
약을 안 먹으니까 위장이 좋아지면서 그때부터 뭐든지 먹고 싶어.
तो जैसे उसने दवाइयाँ खाना रोक दी, उसके पेट बहुत अच्छा हो गया, वो सब कुछ खाने लग गए।
이제 미선이 얼굴도 많이 좋아졌고
तो मिशन का चेहरा भी बहुत अच्छा बन गया था,
정말 행복해 보였습니다.
वो सच में बहुत खुश लग रही थी।
같은 도시 없으니까 그 뒤로 만나질 못했는데
एक ही शहर में हम नहीं रहते, इसलिए उसके बाद में मिल नहीं पाया।
얼마 지난 뒤에 오랜만에 미선이 엄마가 저한테 전화해.
थोड़े समय के बाद में, बहुत लंबे समय के बाद मिशन की माँ ने मुझे फोन किया,
목사님,
पास्टर, पास्टर मिशन यीशु मसीह के पास चली गई।
예수님 곁에 갔어요. 어, 저는 미선이가 주님 품에 같이 갔지만
तो हालांकि मिशन जो है प्रभु के पास चली गई,
얼마 기간 동안 약을 끊고 행복하게.
하게 살다가 떠난 그분에 대해 감사하고
लेकिन देखकर कैसे उसने इतना समय में पापों की क्षमा पाकर खुशी से धन्यवाद साथ जी।
그에 대해서 감-,
परमेश्वर ने उसको उद्धार दिया, इसके प्रति धन्यवादित हूँ मैं।
저는 미선이는 한평생 예수 안 믿을 줄 알았어요.
मुझे ऐसा लगा मीसन अपनी पूरी जिंदगी भर यीशु पर विश्वास नहीं करेगी।
이런 것은
बहुत मजाकिया बात क्या थी पता है?
목사가 그렇게 믿으라 이렇게 안 믿었는데 점쟁이 말 한마디 믿고 믿은.
पास्टर ने इतना बोला लेकिन उसने विश्वास नहीं किया, लेकिन तांत्रिका की एक ही बात पर उसने विश्वास कर लिया।
어쨌든 하나님께서 그 영혼을 사랑해서 죄에서 구원해주고 영광스러운 하늘나라가 쉬고 있다는 사실.
तो कैसे भी परमेश्वर उसके आत्मा से प्यार करते हुए उसे सुसमाचार पर विश्वास करने देकर उसके राज्य में आराम देने के लिए देख सकता मैं बहुत खुश हूँ।
우리의 영원한 생명을 빼앗아 악한 영은 사람들 마음에 계속 역사를 해서
हमें आनंद जीवन से गंवाने के लिए, उससे बाहर निकालने के लिए दुष्ट आत्मा लगातार काम करता है।
대적하는 사람도 있고
परमेश्वर पर विश्वास करते करते कोई खिलाफ जाता है, कोई, कोई तकलीफ पैदा करता है,
사람도 있고 또 안 믿다가 믿는 사람도 있는.
और उल्टा कुछ ऐसे लोग हैं जो विश्वास नहीं करते लेकिन बाद में विश्वास करने लगते हैं।
뒤로도 이제 종종 한 번씩 이렇게 미선이 엄마하고 통화를 해보는데
तो उसके बाद भी जब मिशन के माँ से हम फोन पर बात करते हैं
정말 그 미선이 엄마가 그렇게 미선이가 주-, 비록 주님 앞에 가긴 했지만 세상을 떠나긴 했지만은
तो भले मीसन जो है इस दुनिया को छोड़कर चली गई, प्रभु के पास चली गई, लेकिन उसने,
받고 하-, 그 다음에 너무 몸도 좋아지고 기뻐하고
उसने पापों की क्षमा पाई, उसका शरीर भी बेहतर हुआ, वो बहुत खुश हुई
그러다가 주님 품에 가셨다고 합니다.
और फिर प्रभु के पास चली गई।
하나님께서 이러한 방법으로 우리 많은 사람들의 마음을 주님 앞으로 인도하고 계십니다.
परमेश्वर इस अलग-अलग तरीकों से हमारे मनों को प्रभु के सामने लाता है।
우리 마음속에 이제 악한 영이 막 방해를 해서
हमारे मन में दुष्टात्मा तकलीफ देती है।
왕의 혼인잔치에 아들을 혼인잔치에 오라는데 그걸 방해하고 안 오고 대적하는 그 모양
राजा अपने पुत्र के विवाह के भोज में बुला रहा है, लेकिन उसमें उसके खिलाफ जाकर इनकार करते खिलाफ जाते हैं।
세상에 들어왔는데 그, 그날 왕의 잔치는 항상 이제 정문 앞에 딱 들었을 때 예복이 쭉 걸려져 있는
और फिर जो भोज में आया, मतलब कैसे राजा के भोज से हमेशा शुरुआत में फाटक में ही एक भोज का वस्त्र है, तो निश्चित ही वही वस्त्र पहनना जरूरी है।
반드시 그걸 입어야 돼요. 별로 주기 자기 사이즈 맞는 끄집어내서 입고 오면 되는데
तो वो लोग साइज के अनुसार देते हैं, जो उनको फिट होता है वो पहनकर आ सकते हैं।
다 예복을 입었는데 예복을 입지 않은 한 사람이 있었습니다.
सब लोगों ने वस्त्र पहना था, लेकिन एक ही था जिसने वैसा नहीं पहना था। उसने क्या, यीशु ने उससे पूछा,
어찌하여 예복을 입지 않고 있-?
मालिक ने उससे पूछा कि हे, हे, हे मित्र, तू क्यों वस्त्र नहीं पहने हुआ है?
그냥 이야기 같지만은
तो ये बस ऐसी बात लगती है, ऐसी कहानी लगती है।
우리가 예수 하나님께서 예비한 예복
परमेश्वर ने हमारे लिए तैयार किया हुआ एक धार्मिकता का वस्त्र है।
예, 부족하기 때문에 예수님께서 우리가 하늘에 갈 수 있도록 모든 준비를 다 해놨는데
तो हमें स्वर्ग में जाना मुश्किल है, इसलिए यीशु ने हमारे स्वर्ग में जाने की सारी तैयारी करके रखी है।
그 어떤 더러운 옷을 입었든지 어떤 뭐 천한 옷을 입었든지 간에 예복 하나 딱 입으면 다 덮여지고 잔치를 즐길 수 있는데
तो चाहे आपने कितना भी अच्छा या फिर ग-, गंदा कपड़ा क्यों ना पहना हो, जब आप वो ध-, वस्त्र पहनोगे सब कुछ ढक जाएगा।
또 자랑해서 그런지 모르겠지만 예복을 입지 않고
पता नहीं शायद से ये व्यक्ति अपने ही वस्त्र को बहुत ही बेहतर और अच्छा मानता था, उस पर गर्व था, इसलिए उसने नहीं पहना राजा ने दिया वो वस्त्र।
더러운 허물을 다 가리워지고 덮어서 하나님 앞에 정말 자유롭게 나갈 수 있는 그 은혜의 구원을 가리키는
तो ये वस्त्र मतलब क्या है कि हमारे सारे अपराधों को ढककर परमेश्वर के सामने धार्म-, धर्मी के रूप से जाने वाला धार्मिकता के वस्त्र है।
쟁이잖아.
आ, ये तो शराबी है ना, ये तो हमेशा चोरी करता था ना, ये तो बुरा है ना।
늘 도둑질만 했잖아. 놈이잖아. 저런 사람은 예복을 입을는지 몰라도
तो हाँ, ऐसे लोग ये वस्त्र पहन सकते हैं।
살았는데 안 했는데 그래도 저 사람하고는 달라.
मैं तो बेहतर रूप से जिया हूँ, मैंने कोई चोरी नहीं की, फिर भी मैं उस व्यक्ति से अलग हूँ।
입지 않은 사람은
जो लोग उस धार्मिकता के वस्त्र को नहीं पहने हैं
껴놨다는 이야기가 있죠.
वो कभी-कभी ऐसे मतलब निकाले जाते हैं।
신앙이란 것은 정말 우리가 악한 영에 속아서 많은 사람들이 범죄하고 하나님을 대적하고 살았.
और आत्मिक जीवन मतलब सच में दुष्ट आत्मा से धोखा खाकर बहुत सारे लोग अपराध करते हुए, पाप करते हुए जीते हैं,
오면 하나님이 예복을 준비해서 영광스러운 잔치상에 들어갈 수 있도록
लेकिन परमेश्वर के सामने आने पर परमेश्वर ने धार्मिकता के वस्त्र तैयार किए ताकि हम उस बहुत ही महिमावंत भोज में प्रवेश करें।
예수님의 피로 씻은 속죄함을 받은 의복입니다.
वो धार्मिकता के वस्त्र क्या है? यीशु मसीह के क्रूस पर मारे जाकर उसके लहू से धोए गए ऐसे धार्मिकता के वस्त्र।
한 사람도 없는데
हम में से हर एक ने पाप किया है।
우리에게 예복을 준비해 주시려고
यीशु ने हमारे लिए वो धार्मिकता के वस्त्र तैयार करने के लिए
십자가에 못 박혀 죽으시면 우리 죄의 형벌을 전부 다 받아주시.
क्रूस पर मरते हुए उसने सारे हमारे पापों का दंड भी पाया।
십자가에 못 박힐 그때 우리의 모든 죄가 눈같이 희게 씻어진 것입니다.
जब यीशु मसीह क्रूस पर मारा गया तब हमारे सारे पाप हिम के समान श्वेत धोए गए।
저도 교회를 오랫동안 다녔지만
मैं भी बहुत लंबे समय के लिए चर्च गया, बाइबल को जब अच्छे से नहीं जानता था, इससे बस मैं पापी मानता था।
몰랐을 이라고만 생각을. 근데 제 성경을 읽으면 읽을수록
लेकिन जितना हम ये बाइबल पढ़ते उतना ऐसा नहीं कि मैं पाप नहीं करता, मैंने बहुत पाप किए,
이런 게 아니고 죄를 지었지만 예수님이 십자가의 피가
लेकिन यीशु मसीह के क्रूस का लहू
모든 죄 눈처럼 다 희게 씻어서
वो मेरे सारे पापों को बर्फ के समान सफेद धो दिया है।
우리의 모든 더 다 가리워서 씻어 정말 예복을 입은 것처럼
जैसे वो वस्त्र जो पहनते हैं वो सारे हमारे वस्त्रों को छिपाता है,
하고 거룩하게 하신 것입니다.
वो हमारे मन को भी पवित्र और शुद्ध करता है।
내가 어떤 착한 일을 하는 게 아닙니다.
तो यीशु पर विश्वास करता हूं मतलब मैं कोई अच्छा काम करता हूं ऐसा नहीं है, दूसरों के लिए बलिदान करके अच्छा काम करता ऐसा नहीं है।
뭐 좋은 일 하는 게 아닙니다. 내 마음하고 다른 예수님의 마음을 받아
विश्वास करना मतलब मेरे मन से अलग यीशु के मन को स्वीकार करना।
십자가에 못 박혀 죽은 그것을 마음에 받아들여
यीशु मसीह मेरे पापों के लिए क्रूस पर मारा गया, इस बात को स्वीकार करने पर
우리 죄를 십자가에 못 박혀 씻었어 할 때
जब हम ये कहते हैं कि यीशु मसीह ने मेरे पापों को क्रूस पर धोया है,
아, 내 죄가 씻어졌구나 그 믿음이 형성된
उस मन के अनुसार मेरे पाप धोए गए हैं, विश्वास हमें निर्माण होता है।
예복이라는 그걸 이야기한
बाइबल में धार्मिकता के वस्त्र इसे दर्शाते हैं।
다 더러운 옷을 입고 있다가
सब लोग गंदे वस्त्र पहने थे
입어서 모든 더러운 덮여졌습니다.
और सब अच्छे वस्त्र, धार्मिकता के वस्त्र पहनकर वो हम ढक गए, हम पवित्र और सुंदर दिखते हैं।
아마 예복보다 더 좋은 옷을 입고 있었던 거.
शायद से ये व्यक्ति उस धार्मिकता के वस्त्र से बेहतर वस्त्र पहना था।
나는 그래도 착한 일을 많이 했는데,
नहीं, फिर भी मैंने अच्छे काम ज्यादा किए, मैंने चोरी नहीं की, मैंने दूसरों की मदद की।
했는데 많이 도왔는데 입어도 난 착해.
मैं भले ये वस्त्र ना पहनूं तो भी मैं बहुत ही अच्छा इंसान हूं। ऐसे लोग कहते हैं,
그런 사람들은 주님의 은혜를 입지 못합니다.
ऐसे लोग प्रभु का अनुग्रह नहीं पा सकते।
예수는 십자가에 못 박혀 죽으시면서
यीशु मसीह जैसे क्रूस पर मारा गया,
모든 죄의 벌을 받으셨습니다.
हमारे सारे पापों का दंड उसने पाया।
저는 제가 많은 사람들에게 복음을 전하면
मैं जैसे बहुत सारे लोगों को सुसमाचार प्रचार करता हूँ, आ, ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति नहीं सुन पाएगा,
사람은 안 되겠구나 하는 미선이처럼 말이죠.
मिशन के जैसे।
어느 날 하나님이 그 점쟁이를 통해서
एक दिन परमेश्वर ने उस तांत्रिका के द्वारा
미선이가 무당되기 싫다 하면서 예수 믿는 믿음으로 마음에 바뀌어지.
मिशन में चुड़ैल नहीं बनना चाहती कहते हुए यीशु पर विश्वास करने में उसका मन बदल गया।
그 미선이가 저에게 어머니와 같이 와서
तो मिशन और उसकी माँ मेरे पास आए और एक घंटे के कम समय में ही
짧은 시간 안에 예수님 십자가의 피가 내 죄를 사해서 하게 된 그 이야기를 들려줬습니다.
कैसे यीशु मसीह, यीशु मसीह के क्रूस ने मेरे लिए वो मारा गया और उसके लहू ने मुझे शुद्ध किया है।
미선이는 자기 죄를 나 예수 십자가에 못 박혀 죽으시면서
जैसे मिशन ने जाना कि यीशु मेरे पापों के लिए मारा गया,
자기의 모든 죄가 눈처럼 희게 씻어졌다는 그 사실을 믿은 것.
उसने इस बात पर विश्वास किया और विश्वास से स्वीकार किया कि वो उसके लहू ने मेरे पापों को धो दिया है।
죄가 없는 건 아니겠지만
ऐसा नहीं कि मिशन में पाप नहीं था,
예수님 피로 죄 사함을 받아.
यीशु के लहू से उसने पापों की क्षमा पाई।
그 전에 무당이 돼야 한다는 이야기를 들으면서
तो पहले उसने जैसे सुना था कि उसे चुड़ैल बनना पड़ेगा, नहीं नहीं मुझे चुड़ैल पसंद नहीं है, यीशु पर विश्वास करना चाहिए मैंने।
나 싫다 믿어야지 마음을 바꾸었어.
ऐसे उसने मन बदला
그리고 이제 저희들 집에 차를 타고 와서
और हमारे घर में वो गाड़ी में बैठकर ऐसे आए और मन खोला,
마음을 열고 예수님의 피로 어떻게 죄가 씻더니 그 이야기를 받아서
यीशु के लहू से कैसे पाप क्षमा होते उस बात को स्वीकार किया और पापों की क्षमा को उसने पाया और वापस गए।
사함을 받고 돌아갔습니다. 그리고 이제 그 뒤에 충남대학교 행사에 있을 때 한번 뒤에 잠깐 만났고
और उसके बाद में जुंगनाम यूनिवर्सिटी में कार्यक्रम था, तभी पीछे हम थोड़े समय के लिए मिले थे, उसके बाद मिल नहीं सका मैं।
못했습니다. 미선이 엄마 말에 의하면은
मिशन की माँ की बातों को सुना था, वो अच्छे से खाना खा रही थी,
잘 먹고 약을 끊으니까 위장도 좋아져서
तो दवाई छोड़ दी थी इसलिए पेट भी बहुत बेहतर हो गया था उसका,
많이 좋아졌고 체중도 좀.
좀 늘었다고 합니다.
उसका शरीर की हालत अच्छी थी, उसका वजन भी बढ़ा था।
아쉽게도 먼저 그는 주님 앞으로 갔습니다.
लेकिन दुख की बात क्या है कि वो पहले प्रभु के पास चली गई।
저는 종종 생각해 봅니다.
मैं कभी-कभी सोचता हूँ
미선 엄마 우리가 하늘나라 미선이 만나게 될 거예요.
हम स्वर्ग में जाकर, अ, अ, मिशन से मिल पाएंगे।
그러니까 그러니까 이제 내가 선한 일 해서 내가 보기에 아름다운 옷 말고
उसने पापों की क्षमा पाई है ना, इसलिए तो मैंने अच्छे काम किए हैं, मेरे नजरों में सुंदर दिखने वाले उस वस्त्र से नहीं।
준비해 주신 깨끗한 세마포
यीशु ने तैयार किया हुआ वो नया शुद्ध ऐसा धार्मिकता का वस्त्र, उस महिमा वाले भोज में जाते हुए
갈 때는 우리가 볼 때 화려하고 아름다운 것
हमारे वस्त्र हमारी नजरों में बेहतर और बहुत अच्छे शानदार दिखते हैं, लेकिन परमेश्वर के नजरों में हम सब गंदे हैं।
하나님 볼 때 우리는 다 지저분한 예수님 피로 씻어진 정말 거룩한 예복
यीशु के लहू से धोए हुए सच में पवित्र वस्त्र,
다음에 그 은혜를 우리에게 붙여주는 것입니다.
पापों की क्षमा का वो अनुग्रह हमें देता है।
62년도에 저는 처음으로 죄 사함을 받았습니다.
उन्नीस सौ बासठ साल में मैंने पहली बार पापों की क्षमा पाई।
교회를 어릴 때부터 다녔지만
उससे पहले मैं बचपन से ही चर्च में जाता था।
정말 제가 성경을 잘 몰라가지고
सच में मुझे बाइबल अच्छे से पता नहीं था।
라고 생각.
मैं हमेशा ये सोचता था कि मैं पापी हूँ,
근데 성경을 읽어보면서
लेकिन बाइबल को पढ़ते हुए
년도에
पक्का पता चला कि
못 박혀 죽으심으로 내 죄가 사하신 걸 정확하게 알 수가 있었어요.
उन्नीस सौ बासठ साल में मैं स्पष्ट रूप से जान सका यीशु मसीह के लहू से मेरे पाप धोए हैं। दूसरे शब्दों में कहता हूँ,
우리가 받아야 할 모든 죄의 벌을 예수님 십자가에서 대신 벌 받으셨.
हम पर आने वाले पाप के सारे दंड को यीशु ने हमारी जगह पर क्रूस पर पाए।
십자가에서 못 박일 예수님이 죄가 있으신 게 아니고 우리 죄 때문에 벌을 받았기 때문에
यीशु मसीह क्रूस पर उसके खुद के पापों के लिए नहीं, हमारे हमारे पापों के लिए चढ़ाया गया।
태어나기도 전이었지만
वो हमारे जन्मने से पहले हुई घटना थी,
십자가에서 해결되었습니다.
लेकिन हमारे सारे पाप क्रूस पर सुलझाए गए।
근데 그 우리 마음에 늘 죄인으로 알고 있다가
लेकिन हमेशा हमारे मन में हम अपने आप को पापी जानते हैं, लेकिन जैसे सुसमाचार के वचन को सुनते हैं, आ क्रूस के लहू से मेरे पाप धोए गए हैं, तो वो असलियत जब मेरे मन में विश्वास की जाती है,
복음의 말씀을 듣고 내 죄가 사해졌구나 내 마음에 믿어졌을 때 마음이 죄에서 벗어나게 되는 것입니다.
तब मेरा मन पाप से छुटकारा पाता है,
내 마음의 죄에서 구원을 받고
मेरा मन पाप से बचाया जाता है,
마음의 죄에서 벗어나면서
मन जैसे पाप से बाहर निकलता है,
한 마음으로 인생을 살 수가 있었습니다.
यीशु के साथ एक मन होकर जीवन को जी सकते हैं।
미선이는 그날 저희 집 그 교회에 와서 그날 어머니하고 말씀을 듣는 동안에
उस दिन जैसे मिशन हमारे चर्च में आए, उसके माँ के साथ जब उसने वचन सुना,
전에 싫어하던 예수님이었는데 마음을 바꾸고 죄 사함을 받았습니다.
उससे पहले वो यीशु से नफरत करती थी, लेकिन मन बदलकर उसने पापों की क्षमा पाई।
언젠가 이제 저희들이 하늘나라 가면 미선이도 만나게 돼요.
कभी ना कभी हम स्वर्ग में जाकर मिशन से जरूर मिलेंगे।
그리고 이제 우리 모두 다 예수 피로 죄 받고 그 잔치석에 들어왔는데
तो हम सभी लोग यीशु के लहू से पापों की क्षमा पाकर उस भोज में आए हैं।
입지 않는 사람은
जो लोग वस्त्र नहीं पहनते वो, आ मैंने पाप नहीं किया, मैं अच्छा हूँ, मैं भला हूँ, मैं बेहतर हूँ,
안 지었어. 은혜 났어. 자기 잘한 거 자랑하느라고
जो अपनी ही बातों के ऊपर बढ़ाई मारते हैं, इसलिए वस्त्र नहीं पहनते।
입지 않았습니다. 그는 버림을 당한 것입니다.
ऐसे लोग फेंके गए।
우리 모두 죄를 짓지 않은 사람 한 사람도 없습니다.
हम में से हर एक व्यक्ति ने पाप किया है, तो हमने हमारे पापों के लिए कुछ करना ऐसा नहीं है।
우리가 우리 죄를 위해서 뭘 해야 하는 거 아닙니다. 우리 무슨 노력을 수월해도 죄를 씻을 수가
हमारे किसी भी प्रयासों से हम पापों को धो नहीं सकते हैं।
영원한 멸망을 가야 하는데
हमें तो अनंतकालिक नाश में जाना चाहिए,
사랑하는 큰 사랑을 가지고 계신
लेकिन परमेश्वर का हमारे प्रति बहुत बड़ा प्यार है, इसलिए उसने यीशु को भेजा।
주님을 보내서 우리가 받은 모든 죄의 형벌을 예수 십자가에 다 벌 받으셨습니다.
हमारे पापों का सारा दंड यीशु ने क्रूस पर पाया,
우리의 모든 죄가 십자가에 다 씻어졌다고 말합니다.
तो इसलिए परमेश्वर कहता है हमारे सारे पाप क्रूस पर धोए गए।
거룩하다고 말합니다.
हमें वो पवित्र कहता है, सिद्ध कहता है।
완전하다고 말합니다. 우리가 믿는 것이
हम क्या विश्वास करते हैं?
저는 1962년도 예수님 피로 죄 사함 받았다는 걸
बस विश्वास करते हैं। उन्नीस सौ बासठ साल में मैंने यीशु के लहू से पापों की क्षमा पाई, ये पक्का विश्वास करता हूं मैं।
그 사실을 내 마음에 받아들였을 때
सच में उस असलियत को मन में स्वीकार करता हूं तो तब से यीशु मेरे मन में प्रवेश करके रहने लगा।
마음에 거해서 꼭 오고 복이 왔습니다.
मेरे जीवन में शांति आई है, खुशी आई, आनंद आया।
그래서 이 성경 말씀을 따라서
इसलिए इस बाइबल के वचन के अनुसार पापों की क्षमा पाने के ये वचन को बहुत सारे लोगों को मैंने बताया, प्रचार किया,
말씀을 말씀 믿음을 받아들여 받아 믿은 사람들 속에
और जिन लोगों ने इस वचनों को विश्वास करके मन में स्वीकार किया,
영광스러운 영원한 잔치상에 갈 수 있는 그런 은혜를 하나님 베풀어 주십니다.
परमेश्वर के साथ में उस महिमा वाले भोज में प्रवेश करने का अनुग्रह परमेश्वर ने दिया है।
아이와이프 여러분들 모두 다 죄사함 받은 분들이 많지요.
आई वाइफ में आप लोग बहुत लो, सारे लोग हैं जिन्होंने पापों की क्षमा पाई है, लेकिन आज शाम अगर कोई है जिन्होंने पापों की क्षमा नहीं पाई है,
죄사함 받지 않은 분들이 계시면 또 여러분이 정말 이 예수님의 피로 죄사함 받는 믿음을 가지시고
तो कम से कम आज यीशु के लहू से पापों की क्षमा पाने का विश्वास रखिए।
여러분 생애에 하나님이 함께 계셔서 물리쳐 주고 밝고 복된 삶을 살게 하고
तो आप, तो आपके जीवन में परमेश्वर साथ रहकर अंधकार निकालकर आपको प्रकाशित जीवन देगा।
다른 분들에게 이 죄사함에 관한 이야기를
और आप दूसरे लोगों को भी जब पापों की क्षमा के बारे में बताओगे,
죄사함 받고 기뻐하고 복된 삶을 살게
दूसरे लोग भी पापों की क्षमा पाकर खुशी से आनंदित जीवन जी पाएंगे, ऐसा विश्वास करता हूं।
남은 생에 예수님으로 복되게 사시고
बाकी के जीवन में आप यीशु से आशीषित रूप से जिए।
영원한 그날 다시 만나 정말 하나님을 찬양 복된 삶이 되기를 바랍니다.
उस अनंत काल के जीवन में आपसे मिलूंगा और आशीषित जीवन आपका हो, ऐसा आशा करता हूं मैं। धन्यवाद।
기도하겠습니다.
मैं प्रार्थना करता हूं।
거룩하신 하나님 아버지 감사합니다.
पवित्र परमेश्वर पिता, आपको धन्यवाद देता हूं।
집에 오기를 거부하는 사람들,
वो लोग जिन्होंने भोज में आने के लिए मना किया,
악한 영에서 하나님의 반대편에 서서 그랬어요.
वो दुष्ट आत्मा के साथ एक होकर परमेश्वर के खिलाफ खड़े रहे।
복을 입지 않은 사람,
ऐसे लोग जिन्होंने वस्त्र नहीं पहने,
선한 그걸 나타내기 위해서 그랬어요.
अपने आप की भलाई को प्रकट करने के लिए ऐसा किया।
정말 죄를 지은 악한 인간들이
हम सच में पाप किए हुए दुष्ट लोग हैं,
우리 십자가에서 우리 죄를 사주셔서 감.
तो इसलिए हमारे क्रूस पर हमारे पाप धोए, इसलिए धन्यवाद देते हैं।
우리가 믿음으로 받아들여서
इस असलियत को विश्वास से स्वीकार करके
축복 가운데 남은 생을 살고
यीशु के आशीष में हमें बाकी के जीवन को जीने दीजिए
영원한 하늘나라의 복을 누리게 해주시기를
और अनंत काल के स्वर्ग में हमें आशीष पाने दीजिए।
감사를 드립니다.
धन्यवाद देते हैं।
예수님 이름으로 기도드립니다.
यीशु के नाम से हमने प्रार्थना की, आमीन।
여러분 감사합니다.
सभी को धन्यवाद।